तो भाई आपकी वीडियो पे गारंटी के साथ बोल रहा हूं, आज कई लाख व्यूज आ जाएंगे, कई लाख लिटरली। तो यहां से मिलेगा इनिशियल बूस्ट आपकी वीडियो को। ऐसा ही आप करते हो, मुझे पता है भाई, 2-3 लाइक वाली वीडियो को देखते नहीं हो। एक वीडियो सुबह 8 से 9 बजे अपलोड कर दो और एक वीडियो शाम में। आप यूट्यूब पर शॉर्ट वीडियो अपलोड तो कर देते हो, अपलोड करने के बाद कुछ भी नहीं करते हो। यूट्यूब वीडियो अपलोड करने के बाद, मैं शॉर्ट्स की बात कर रहा हूं, उसको बूस्ट करना होता है, ट्रिक लगानी होती है। आपने बहुत सारी वीडियोस देखी होंगी जिन पे मिलियंस में व्यूज होते हैं, जबकि कोई मतलब ही नहीं होता उन वीडियो पे मिलियंस में व्यूज होने का। बेकार बेकार वीडियोस पे मिलियंस में व्यूज होते हैं। तो आज मैं आपको वीडियो को देखो आपके सामने अपलोड करूंगा और इसको बूस्ट करके दिखाऊंगा कैसे वीडियो बूस्ट होता है। तो आपको अपनी वीडियो को अपलोड करने के बाद बूस्ट करना जरूरी है। अब ये नहीं कि किसी भी तरीके से बूस्ट कर दो, तरीका होता है, सही तरीका मैं आपको बताने वाला हूं। देखो यहां पे मैं क्रिएट अ शॉर्ट पर अपलोड करता हूं, मतलब क्लिक करता हूं और यहां से मैं कोई एक वीडियो सिलेक्ट कर लेता हूं जिसको मैं अपलोड करके दिखाने वाला हूं। तो यहां से मैंने इस वीडियो को सिलेक्ट कर लिया, डन पर मैं क्लिक करता हूं तो थोड़ा सा प्रोसेसिंग चल रहा है। अब आपको यहाँ पे टिक पर क्लिक कर देना है। तो अब आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद आपकी वीडियो का जो भी टाइटल है यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, भी कुछ भी टाइटल लिख देता हूँ, आपकी वीडियो का जो भी टाइटल होगा वो आप लिख लेना। और यहाँ पे पेंसिल वाले आइकन पर क्लिक करके अपनी वीडियो का कवर आपको जरूर सिलेक्ट करना है। जो भी आपकी वीडियो का कवर रहेगा वो जरूर सिलेक्ट कर लेना। Then आपको डन पर क्लिक करना है। अब आपको यहां से वीडियो को डायरेक्ट पब्लिक नहीं करना है, इसको अनलिस्टेड रखना है। अनलिस्टेड रखने के बाद नीचे की तरफ सिलेक्ट ऑडियंस पर क्लिक करना है और इसको नो पर सिलेक्ट कर लेना है। बहुत सारे लोग ऐसे ही कर देते हैं डायरेक्ट, भाई फिर आपका वीडियो वायरल नहीं होगा। तो उसके बाद आपको नीचे की तरफ अपलोड शॉर्ट पर क्लिक करना है। तो अभी हमारा शॉर्ट वीडियो अपलोड हो रहा है। तो अब आपको क्या करना है, प्ले स्टोर पे जाना है। प्ले स्टोर पे आपको सर्च करना है वाई टी स्टूडियो। तो ये वाला एप्लीकेशन आपको डाउनलोड कर लेना है। इस एप्लीकेशन को ओपन करना है। तो यहाँ पे मैंने रिफ्रेश किया, एक बार और मैं रिफ्रेश करता हूं तो अभी तक वीडियो अपलोड नहीं हुआ, अभी वीडियो अपलोड हो रहा है। चलो मैं वापस से वाई टी एप्लीकेशन में चलता हूं। तो चलो वीडियो को अपलोड होने देते हैं। तो वीडियो अपलोड हो चुका है। अभी मैं वाई टी स्टूडियो एप्लीकेशन में आता हूँ, यहाँ पे रिफ्रेश करके देखता हूँ। तो वीडियो हमारा स्टूडियो एप्लीकेशन में आ चुका है। अब आपको यहाँ पे क्या करना है, पेंसिल वाले आइकन पर क्लिक करना है। अब आपकी वीडियो का जो भी टॉपिक है, मान लो भाई आपकी वीडियो का टॉपिक है फोटो एडिट कैसे करें, चलो मैं यहाँ पर डाल देता हूँ। तो इतना लिखने के बाद आपको इस टाइटल को कॉपी कर लेना है। तो जब आप इस टाइटल को यहाँ से कॉपी करोगे, कॉपी करने के बाद आपको एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना है जिसका नाम है टैग यू. तो ये आपको प्ले स्टोर पर मिल जाएगा। इसको डाउनलोड करने के बाद ओपन करोगे तो यहाँ पे देखो क्या लिखा हुआ है, कीवर्ड आइडिया। तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है। सजेस्टेड कीवर्ड पे जैसे आप क्लिक करोगे तो बस आपको यहाँ पे अपना ये जो आपने कॉपी किया टाइटल यहाँ पे पेस्ट कर देना। फिर आपको चेक पर क्लिक करना है। तो चेक पर क्लिक करोगे तो एक ऐड आएगा, तो ऐड खत्म होने दो। तो हमारे सामने अभी टैग्स आ चुके हैं। तो आपको क्या करना है, नीचे की तरफ देखो इस वाले आइकन पर क्लिक करना है। तो सारे के सारे टैग्स आपके कॉपी हो चुके हैं, या आप एक एक करके भी कॉपी कर सकते हो। मैंने सारे के सारे एक साथ कॉपी कर लिए। तो कॉपी करने के बाद आपको कहां पे जाना है, वाई टी स्टूडियो एप्लीकेशन में।
नीचे की तरफ देखो टैग्स लिखा हुआ है, यहाँ पे क्लिक करोगे तो ऐड टैग्स पर क्लिक करके रखना है और यहाँ पे आपको ये सारे के सारे टैग्स पेस्ट कर देने हैं। तो अभी ये सही तरीके से पेस्ट नहीं हुए, अगर एक एक करके टैग पेस्ट नहीं होता तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है और नोट्स में आ जाना है। तो नोट्स में आने के बाद जहां पे कोमा लगा हुआ है वहां पे एंटर कर देना है। तो एक एक टैग को लाइन में कर लेना है। तो चलिए मैं फटाफट कर लेता हूं, आपको भी ऐसे ही करना पड़ेगा। तो यहां से आपको एक एक कॉपी करना है, इस तरीके से एक कॉपी करो। कॉपी करने के बाद वाई टी स्टूडियो एप्लीकेशन में जाओ और नीचे की तरफ आपको टैग्स पर क्लिक करना है और यहाँ पे क्लिक करके रखोगे, इसको पेस्ट कर देना है, एंटर करना है। तो आपका एक टैग लग गया। तो इसी तरीके से आपको फटाफट कर देना है। चलिए मैं कर देता हूं। तो आपको उस एप्लीकेशन से जितने भी टैग्स मिलेंगे आपको यहाँ पे पेस्ट कर देना है। उसके बाद आपकी वीडियो का जो भी टाइटल था यहाँ पे लिख देता हूं मैं, फोटो एडिट कैसे करें। तो इतना करने के बाद ऊपर की तरफ आपको सेव पर क्लिक कर देना है। तो आपका वीडियो रेडी हो चुका है। अब आपको क्या करना है, एडिट पर क्लिक करके वीडियो को पब्लिक कर देना है, यूट्यूब पर वीडियो को डाल दो। ठीक है, अभी अनलिस्टेड है, ये मैंने पब्लिक कर दिया। तो वीडियो आपका पब्लिक हो गया, यहां तक समझ आया। अब आपको जाना है वापस से प्ले स्टोर एप्लीकेशन पर और यहां पे आपको सर्च करना है वीपीएन। तो जब आप यहां पे इतना सर्च करोगे वीपीएन तो आपको बहुत सारे वीपीएन सामने आ जाएंगे। तो आपको किसी भी एक वीपीएन पर क्लिक करना है, ये सिक्योर है तो इसको इंस्टॉल कर लेना है। तो इंस्टॉल अभी होने देते हैं। तो इंस्टॉल हो चुका है। इंस्टॉल होने के बाद इसको ओपन करना है। तो जब आप इसको ओपन करोगे तो ओपन करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा, इसको एक्सेप्ट कर लो। तो अभी कनेक्ट हो रहा है नेटवर्क से। आपको ऊपर की तरफ एक आइकन बना हुआ नजर आ रहा होगा इस तरीके का, तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे आपको कंट्रीज मिलती हैं, तो आपको यहाँ पे जहाँ पे प्रो लिखा हुआ है इनको तो सिलेक्ट नहीं करनी है क्योंकि भाई पैसे देने पड़ेंगे। तो यहाँ से कोई एक सिलेक्ट कर लो। तो यहाँ से मैंने जर्मनी सिलेक्ट कर लिया और अभी ये कनेक्ट हो चुका है। तो अभी हमारा लग चुका है वीपीएन। अब वीपीएन लगाने के बाद आपको क्या करना है, यूट्यूब एप्लीकेशन में जाना है और ये आप अपने फोन से भी ट्राई करो, अपने दोस्तों के फोन से भी ट्राई करो। अब यहां से आपने आपका जो चैनल है उस आईडी को यहां से स्विच पर क्लिक करना है और कोई और आईडी ओपन कर लेनी है। जैसे मैंने यहां पे कोई और आईडी ओपन कर ली। अब आपका जो वीडियो है, आपके चैनल का जो भी नाम है वो सर्च करो, कैसे भी करो, लिंक के थ्रू आओ तो आपको यूट्यूब पर उस वीडियो को प्ले करना है। तो मैंने अपनी वीडियो में वीपीएन कनेक्ट किया हुआ है अभी, तो आपको क्या करना है, अपनी वीडियो को एक फोन से चला के छोड़ देना है। भाई चला के छोड़ दो, बस भूल जाओ। अब कम से कम 10-15 मिनट के लिए जो आपको काम है वो कर लो, 5-10 मिनट के लिए मोबाइल को अपने रख दो एक तरफ। अगर आपकी वीडियो 10 से 15 सेकंड की होगी तो इतना जल्दी वायरल नहीं होगी, लेकिन अगर आपकी वीडियो की लेंथ 40 सेकंड से लेकर 50 सेकंड के बीच में है तो आपका वीडियो जल्दी रैंक करेगा, जल्दी वायरल होगा, 100% आपका वीडियो वायरल होगा। अब आपको वीडियो को किस टाइम पर पब्लिक करना है, एक टाइम पर मतलब एक दिन में आपको कितने वीडियोस अपलोड करने हैं उसके बारे में जरूर जान लेना। अभी तो मैं आपको ये ट्रिक बता दूं, उसके बाद बताऊंगा कि एक दिन में किस टाइम पर आपको वीडियो अपलोड करने हैं।
तो अभी तो इस वीडियो को मैं चला के छोड़ देता हूं 4-5 मिनट के लिए, तो ये वीडियो मेरा चलता रहेगा, टेंशन फ्री घूमो कहीं पे भी। अब इस वीडियो का लिंक अपने दोस्त के पास भी शेयर करो, उसके में भी अपना हॉटस्पॉट कनेक्ट मत करो, वहां पे वीपीएन चलाओ, या भाई आप अपने दोस्त के फोन में तो वीपीएन भी मत चलाओ, वहां पे डायरेक्ट अपनी वीडियो को 4 से 5 बार प्ले कर दो। तो इससे क्या होगा, आपकी वीडियो को इनिशियल बूस्ट मिलेगा। समझ रहे हो, आपकी वीडियो शुरुआत में बूस्ट होगी। क्यों होगी? क्योंकि यूट्यूब का जो एल्गोरिदम है उसके साथ ही तो आपको गेम खेलना है। यूट्यूब का एल्गोरिदम समझ जाएगा कि भाई इसकी वीडियो तो पे तो व्यूज आ रहे हैं कहीं से, सॉरी रिटेंशन आ रहे हैं, बार बार वीडियो को देखा जा रहा है, ऐसा क्या अपलोड कर दिया। तो यूट्यूब क्या करेगा, और लोगों के पास तुम्हारा वीडियो सजेस्ट करेगा, मतलब आपका वीडियो शॉर्ट फीड में जाना शुरू हो जाएगा लोगों के सामने। अब मान लो आपका वीडियो आपने तो कई कई बार देख लिया, 10-10 बार देख लिया, 20-20 बार देख लिया, 30-30 बार देख लिया, आपकी वीडियो पे ऑडियंस रिटेंशन हो जाएगा 400-500%, 1000% से ज्यादा ऑडियंस रिटेंशन हो जाएगा। तो भाई यूट्यूब को लगेगा कि भाई बंदे ने कुछ खतरनाक ही बना दिया, इनिशियल बूस्ट ऐसे मिलता है आपकी वीडियो को। तो जब यूट्यूब के एल्गोरिदम को लगेगा भाई कुछ खतरनाक बना दिया, तो आपका जो वीडियो है वो शॉर्ट फीड में जाना शुरू हो जाएगा। अब अगर आपका वीडियो इस लायक होगा कि लोग 30 सेकंड देख सकें, तो भाई आपकी वीडियो पे गारंटी के साथ बोल रहा हूं आज कई लाख व्यूज आ जाएंगे, कई लाख लिटरली। अब अगर आपकी वीडियो बस खुद ही देखने के लिए सही है, आपको लग रहा है कि हाँ ठीक है मैं देख रहा हूं, तो भाई आपका वीडियो वायरल नहीं होगा, क्योंकि जो और लोग देखेंगे अगर वो एक एक सेकंड का आपका वीडियो देख लेंगे तो आपका वीडियो वायरल नहीं होगा। ट्राई टू अंडरस्टैंड मैं आपको क्या समझाने की कोशिश कर रहा हूं। आपने तो अपनी वीडियो को 20-30 बार देख लिया, ज्यादा बार देख लिया, ऑडियंस रिटेंशन टुक्का खड़ा हो गया, बहुत हाई लेवल पे चला गया ऑडियंस रिटेंशन। लेकिन जो दूसरे लोगों के सामने जा रहा है वो सिर्फ एक सेकंड देख के ऐसे कर रहे हैं आपकी वीडियो को, तो क्या फायदा फिर ऐसी वीडियो का। तो वीडियो ऐसा बनाओ कि लोग देखें, कम से कम एक बार तो आपका वीडियो देखा ही जाना चाहिए। तो यहां से मिलेगा इनिशियल बूस्ट आपकी वीडियो को। ये आप खुद के फोन से ट्राई करोगे तो वीपीएन लगाकर ट्राई करना, किसी दूसरे बंदे के स्मार्टफोन से ट्राई कर रहे हो तो वीपीएन वगैरह लगाने की कोई जरूरत नहीं है, हर कोई यही ट्राई करता है जिसकी वीडियो वायरल होती है। अब एक और सेटिंग आपको करनी है, यहाँ पे आपको पेंसिल वाले आइकन पर क्लिक करना है, स्टार्टिंग में हर किसी को करनी है। यहाँ पर नीचे की तरफ आपको मोर ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो यहाँ पे देखो क्या लिखा हुआ है, ये टिक है show how many viewers like this video, तो ये टिक आपको हटा देना है, इस टिक को हाइड कर देना है। अब आपकी वीडियो के लाइक कोई नहीं देख सकता। जब कोई आपकी वीडियो को यूट्यूब पर देखेगा तो यहाँ पे सिर्फ लाइक लिखा हुआ आएगा, यहाँ पे 2-3 लाइक नहीं लिखा हुआ आएगा, आपकी यूट्यूब वीडियो के लाइक्स हाइड हो चुके हैं। अब मान लो क्या होता है कि कोई वीडियो मेरे सामने आता है, भाई मैं भी ऐसा ऐसा करता हूँ, 4-5 लाइक देखूंगा, 10-15 लाइक देखूंगा तो उस वीडियो को देखता नहीं, ऊपर कर देता हूं कुछ इस तरीके से।
ऐसा ही आप करते हो, मुझे पता है भाई, 2-3 लाइक वाली वीडियो को देखते नहीं हो, जिस पर लाखों में लाइक्स हो उसको देखते हो। तो इसलिए अपनी वीडियो के हाइड हाइड करो लाइक्स स्टार्टिंग में, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है सभी के लिए। तो भाई ये तो हो गई इनिशियल बूस्ट की बात। इस तरीके से आप अपनी वीडियो को बूस्ट तो कर सकते हो, लेकिन वीडियो को अपलोड करने के बाद आपको एनालिटिक्स पर क्लिक करने है। यहां पे जाने के बाद अगर आपको एंगेजमेंट का ऑप्शन मिलता है, आपको यहां पे क्लिक करना है। एंगेजमेंट पर क्लिक करोगे तो ये आपका 2 दिन के बाद शो करेगा। ध्यान से देखो, यहां पे लिखा हुआ है ऑडियंस रिटेंशन, तो ये आपका 2 दिन के बाद शो होगा, कभी-कभी जल्दी भी शो हो जाता है। तो अगर आपकी वीडियो का लेंथ 40 सेकंड है और आपकी वीडियो पे ऑडियंस रिटेंशन 80% आ रहा है, तो समझो आपकी वीडियो बहुत अच्छा परफॉर्म करने वाली है, लाखों में व्यूज मिलेंगे ही मिलेंगे। ये मत सोचना कि अपने दोस्तों के फोन से अपनी शॉर्ट वीडियो को देखकर बार-बार 100% ऑडियंस रिटेंशन कर लूंगा तो वीडियो वायरल हो जाएगा। नहीं नहीं नहीं, ये सिर्फ इनिशियल बूस्ट के लिए है। जब आपकी वीडियो पे यूट्यूब खुद से व्यूज करा देगा 100, 200 या 1000, 1500, तो उसके बाद इतना ऑडियंस रिटेंशन होना चाहिए 80% या 90%, तब आपकी वीडियो पे कई लाख व्यूज आएंगे। चलो अब बात करते हैं कि आपको वीडियो कितनी अपलोड करनी चाहिए, कब कब अपलोड करनी चाहिए। मान लो भाई आप वीडियो बनाते हो, नॉर्मली फैक्ट वाले वीडियोस बनाते हो और आपकी वीडियो का लेंथ रहता है 30 से 40 सेकंड, 1 मिनट से कम कम का रहता है। तो भाई दिन में 2 वीडियो हर हाल में अपलोड करो। एक वीडियो सुबह 8 से 9 बजे अपलोड कर दो और एक वीडियो शाम में 7 से 8 बजे अपलोड कर दो। हो जाना चाहिए, बस हो जाना चाहिए। एडवांस में वीडियोस रेडी रखोगे तभी ये करोगे, वरना नहीं हो पाएगा। तो आपने जो वीपीएन लगाया हुआ है इसको डिस्कनेक्ट भी करना है। जब आप यहां पे क्लिक करोगे तो क्लिक करोगे तो यहां पे डिस्कनेक्ट का ऑप्शन आएगा, इसको डिस्कनेक्ट भी करना है। जरूरी नहीं कि वीपीएन चलाकर ही रखो, सिर्फ शुरू की 10-15 मिनट के लिए है। तो जब आप वीडियो अपलोड करोगे ये बूस्ट वाली ट्रिक लगाओ और जो टाइम बताया उस टाइम पर वीडियो को अपलोड करो, ऑडियंस रिटेंशन जितना बताया उतना लेकर आओ, लाइक्स हाइड करके रखो। ये मैंने आपको सीक्रेट ट्रिक बता दी, हर कोई नहीं बताएगा आपको ये चीज। तो इसी नाम पर वीडियो को लाइक जरूर करके जाना, ठीक है। और इसको ज्यादा बार भी ट्राई मत करना कि पूरे दिन यही ट्राई कर रहे हो, फिर एल्गोरिदम समझ भी आता है कि आप गलत कांड कर रहे हो कुछ, समझ रहे हो। एक लिमिट होती है हर एक चीज की, ताकि यूट्यूब के एल्गोरिदम के साथ आप खेल सको। अगर एल्गोरिदम आपके साथ खेलेगा तो आपके चैनल की रीच भी डाउन हो सकती है। बाकी अच्छे वीडियोस बनाओ यार, मस्त मस्त वीडियोस बनाओ, अपलोड करो और लाखों में व्यूज पाओ। कभी कभी क्या होता है कि आप कुछ भी कर लो वीडियो वायरल होता ही नहीं। ऐसा पता कब होता है? जब आपका चैनल फ्रीज हो जाता है। तो ये वाला वीडियो देखो, इसमें मैंने आपको बताया कि कैसे अपने चैनल को अनफ्रीज करते हैं। क्लिक करो और देखो, नीचे क्लिक करके सब्सक्राइब जरूर कर देना junnu ki tech को। मस्त मस्त कंटेंट मैं आपके लिए लेकर आता रहता हूं। तो चलिए इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। मैं आपसे मिलता हूं किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग अपना ध्यान रखें एंड बाय बाय।